किंदर कंस्टरी दिन उनमें से एक हाथी जोर से कहता है अब आप सब जिन्ता मत कीजिए पानी मिल गया है यह सुनकर सभी हाथी बहुत खुश हो जाते हैं और कहते हैं तुम्हें कहां मिला पानी वह हाथी कहता है यहां से थोड़ी दूरी पर एक नदी है चलो मैं तुम सबको अपने साथ ले चूहें मर जाते हैं सारे चूहें हाथीयों के पास जाकर कहते हैं महाराज नदी के पास हमारा परिवार रहता है लेकिन आपके भारी वजन के कारण बहुत चूहें मर गए हैं आप से विनती है कि आप जंगल के किनारे से होकर आया करो हम बेशक छोटे हैं पर कभी न कभी ह हम भी आपके काम आ सकते हैं। उन में से एक हाथी हंसते हुए कहता है, तुम इतने छोटे हो, तुम हमारे क्या काम आयोगे? हाथी कहते है, ठीक है, हम जंगल के किनारे से आया करेंगे। अगले दिन हाथी नदी में पानी पीने के लिए जाते है, तभी एक हाथी के उपर जाल गिर जाता है और शिकारी उसे उठा कर जील के पास ले जाते हैं और उसे रस्सी से बांध देते हैं. सभी हाथी चुहों के पास जाते हैं और उन्हें सारी बात बता देते हैं. चूहे कहते हैं, आप चिंता मत कीजिए, हम आपकी मदद करेंगे रात होते ही चूहे उस हाथी के पास जाते हैं चूहे अपने दातों से रस्सी और जाल को काट देते हैं जिससे वह हाथी बच जाता है ये वही हाथी था जिसने उन चूहों का मजाक उड़िधाया था वह कहता है मुझे माफ कर दीजिए मैंने उस दिन आपको छोटा समझ कर मजाक बनाया था आज आपकी वजह से मेरी जान बची है सीख इस कहानी से हमें यह समझ आता है कि छोटे लोगों का कभी मजाक नहीं बनाना चाहिए मुश्किल समय में कोई भी काम आ सकता है जो काम चूहों ने किया था वह काम हाथी कभी नहीं कर सकते थे अगर आपको यह स्टोरी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें और कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखें शेर इट विद यूर फ्रेंद्स और फैमिली